Good evening, class 7, HolyChild School. This is English Grammar chapter 6, page number 52. तो 52 क्वेश्चन नंबर सी तक हम करवा चुके थे। आपको कुछ रीडू करने को बोले थे लेकिन आप भेजे नहीं मोस्ट प्रोबेबली। अगर भेजे भी तो आपने, मैंने अभी तक चेक किया है, इतना कुछ याद नहीं आ रहा है। देखो जब भी आप कुछ भेजते हो तो ये थोड़ा आप रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि आपको मालूम है सर कितना बिजी रहते हैं, तो सर बिल्कुल माइंड नहीं करेंगे आप दोबारा अगर कुछ मैसेज करोगे सर आपने अभी तक काइंडली इसको चेक कर दिए, चेक नहीं हुआ है, तो देखना इसको, अगर चेक नहीं हुआ है, एक बार तो किया है इतना मालूम है, एक बार रीडू करने को बोले थे, गलती था बोल के। So next topic, present continuous and simple present to indicate future. तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस और सिंपल प्रेजेंट हम लोग इस्तेमाल करते हैं भविष्य समझाने के लिए। जैसे कि महेश बोलता है, hi Ismail, how are you. Ismail आप कैसे हो इस्माइल? इस्माइल बोलता है, oh fine, I am going to America in a week. तो यहाँ क्या I am going मतलब अभी जा नहीं रहा है, I am going to America in a week, एक हफ्ते में मैं अमेरिका जा रहा हूँ या जाने वाला हूँ। समझ रहे हो? यहाँ कोई विल नहीं है, लेकिन पूरा सेंटेंस मतलब क्या हो रहा है कि हाँ मैं अच्छा हूँ, ओ फाइन अच्छा हूँ, I am going to America in a week, मैं एक हफ्ते में अमेरिका जा रहा हूँ या जाने वाला हूँ। महेश, इज दैट सो, ऐसा क्या? What will you be doing there, आप वहाँ क्या करने वाले हो? इस्माइल बोलता है, I am going to study medicine in a university there, मैं वहाँ पर दवाइयों के विषय में पढ़ने वाला हूँ। आई विल बी स्टेइंग, यहाँ विल यूज़ किया गया है, with my aunt in New York, मैं अपने आंट के साथ न्यूयॉर्क में रहने वाला हूँ। I have already booked my tickets, मैंने पहले से टिकट बुक करा रखा। My plane leaves on Wednesday, मेरा प्लेन बुधवार को छूटेगा। तो देखो लीव्स आपका सिंपल प्रेजेंट है, लीव्स आपका सिंपल प्रेजेंट है, क्लियर। सिंपल प्रेजेंट वर्ब के साथ सिंगुलर है प्लेन, तो वर्ब के साथ एस ई एस आएगा। ये जो मैं समझा रहा हूँ बहुत बारीकी से समझोगे आप, तो ये पूरा एक ही साथ में हम ये सारा फ्यूचर समझा रहे हैं, लेकिन ठीक है। तो ये सिंपल प्रेजेंट टेंस यूज हुआ, आई एम गोइंग टू, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस हुआ है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर क्या है? Is M R plus verb के साथ आई एन जी, तो एम है, वर्ब आपका गो है, गो के साथ आई एन जी जुड़ा हुआ है, और फ्यूचर भी है इसमें, विल बी, ये फ्यूचर के लिए यूज होता है, विल बी स्टेइंग जो भविष्य में होने वाला है। So well good luck dear friend, thanks. तो सारी ये चीज़ें जो है बिल्कुल सटीक मतलब है, ये आपको समझ के आपको ये करने पड़ेंगे जैसा कि आपको समझाया हुआ है।
All the highlighted words used above belong to either a future or present tense. तो जितने पिंक वाले हैं या तो फ्यूचर है या तो प्रेजेंट टेंस है। But they all indicate the future continuous tense. लेकिन ये सब फ्यूचर, भविष्य में कुछ होने वाला है या हो रहा है, ये समझा रहा है। तो हम बोल सकते हैं we can use the present continuous in place of going to. तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस हम यूज कर सकते हैं गोइंग टू की जगह, गोइंग टू फॉर्म, हाँ, गोइंग टू के साथ जोड़ के फ्यूचर समझाने के लिए, इंडिकेट मतलब समझाने के लिए future. However when we use the present continuous there is a suggestion that an arrangement has already been made. तो जब भी हम ये गोइंग टू वाला यूज करते हैं तो वहाँ पर कुछ ना कुछ बताया रहता है सेंटेंस में कि पहले से व्यवस्था किया हुआ है। जैसे कि यहाँ बताया गया था कि I am going to America in a week, हफ्ते में, मतलब व्यवस्था हो रखा है इसलिए हफ्ते में मैं वहाँ जा रहा हूँ। We use the simple present tense to talk about events in the future which occur at a specific time. और सिंपल प्रेजेंट टेंस जैसा लीव्स यूज किया है, ये कब इस्तेमाल करेंगे? भविष्य में जब किसी एक निर्दिष्ट या फिक्स समय पर या दिन में अगर कुछ काम होने वाला है, जैसे my plane leaves on Wednesday, मेरा प्लेन बुधवार को छूटेगा, तब हम यूज करेंगे simple present tense. So future continuous tense, इसमें will be, future continuous tense में आपका will be plus verb के साथ आईएनजी आएगा। I will be watching the cricket match on television when she arrives tonight. रात को जब वो आएगी उस वक्त मैं क्रिकेट मैच देख रहा हूँगा। The conductor will be selling the tickets when the bus is in motion. Conductor ticket बेच रहा होगा जब बस चल रहा हो, चल रहा होगा, बस, बस, बस चलेगा। He will be studying at the library tonight. आज रात वो लाइब्रेरी में पढ़ने वाला है या पढ़ेगा। He will be studying, आज रात में वहाँ पढ़ेगा, लाइब्रेरी में पढ़ेगा। All the highlighted words are in the future continuous tense. तो फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस का स्ट्रक्चर क्या बताया आपको? Will be plus verb के साथ ING. The future continuous tense is used for an action that will go on for some time in the future. तो ये कब इस्तेमाल करते हैं? भविष्य में जब कोई काम कुछ समय तक चलता रहेगा, जैसे वो पढ़ेगा तो कुछ समय तो पढ़ता रहेगा। हाँ, पीछे क्या था आपका? I will be watching, देखूँगा तो कुछ समय तक देखता रहूँगा कि क्रिकेट मैच। दूसरा वाला कुछ समय तक बेचता रहेगा टिकट। हम्म, भविष्य में कुछ काम, कोई काम कुछ समय चलता रहेगा, तब हम ये इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ आपके फिल इन द ब्लैंक्स हैं विद द सिंपल फ्यूचर और द फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस। तो सिंपल फ्यूचर यानी कुछ होगा भविष्य में, और फ्यूचर कंटिन्यूअस यानी भविष्य में कोई काम कुछ समय तक चलता रहेगा। एक हम बताएँगे आपको, he dash for us till our train arrives. I am sure he dash on the platform when we reach the station.
पूरा क्वेश्चन पहले पढ़ना आपको। So he will wait for us, वो हमारे लिए रुक इंतजार करेगा टिल our train arrives, जब तक कि हमारा ट्रेन आता है। I am sure he will be standing, मैं श्योर हूं कि वो खड़ा रहेगा उस समय ऑन द प्लेटफॉर्म, प्लेटफॉर्म पर when we reach the station. तो जब हम स्टेशन पहुंचेंगे मैं श्योर हूं कि वो वहां पर खड़ा रहेगा, will be standing. तो ये समझ के आप करोगे, किताब में सुंदर से करके, जगह छोटा है, ऊपर ऊपर को लिख के सुंदर से पेंसिल से लिखोगे। फ्यूचर परफेक्ट टेंस का स्ट्रक्चर है भाई, विल साथ में हैव होगा और वर्ब का पास्ट टेंस यानी V two, reach reached reached, second form of the verb. They will have reached the station by evening, शाम तक वो स्टेशन पहुंच चुके होंगे। Will Arun have received the parcel by Sunday, क्या संडे तक अरुण को पार्सल मिल जाएगा? पार्सल समझते हो ना, कोई गिफ्ट या कुछ सामान जो भेजते किसी को। तो ये जो है will have और ये जो वर्ब है ये समझाते हैं हमको फ्यूचर परफेक्ट टेंस। हैव होगा आपके, will have और we to का इस्तेमाल करते हैं। फ्यूचर परफेक्ट टेंस हम कब इस्तेमाल करते हैं? The future perfect tense is used when we wish to say something or some action will be over at a given point of time in the future. भविष्य में कोई काम हो चुका होगा, जैसे they will have reached the station by evening, शाम तक वो स्टेशन पहुंच चुके होंगे, मतलब पहुंच चुके हैं, वो खत्म हो गया काम, ठीक है ना। Now form of future perfect tense, क्या फॉर्म है ये जैसे बताया, विल या शैल, will he use करना, हैव होगा और past participle of the verb, sorry past participle होगा, we to नहीं we three होगा आपका third form of the verb. जैसे ईट एट ईटन, ईटन होगा, drink drink drank drunk drunk, third form of the verb, उसी को पार्टिसिपल बोलते हैं। So Madhur shall have finished his music lesson, या विल भी यूज कर सकते हो, बाय सेवन पी एम, सात बजे तक मधुर उसका म्यूजिक लेसन खत्म कर चुका होगा। The river will have overflown in July, overflow overflew overflown, finish finished finished. जुलाई तक नदी ओवरफ्लो यानी पूरा जो लेवल है उसके ऊपर पानी चला जाएगा। तो ये ई वाला भी करोगे आप। In the blanks using the future perfect tense, इसमें झमेला कम है, फ्यूचर परफेक्ट टेंस से भरना आपको। By the month end I will have shifted to another city. तो ये ई, अच्छा इसमें कितना बचा हुआ अभी है, काफी सारा। ई और ये जो डी है इसको आप अच्छे से करके हमको भेजोगे, उसके बाद हम नेक्स्ट क्लास चालू करेंगे नेक्स्ट दिन। ध्यान से करना, कोशिश करना कि गलती ना हो, कोशिश कर सकते हैं हम लोग। Thank you very much.